गुर्मानी बच्चों, आज हम व्याकरण में बचन बचन परीवतन पॉइंट है तो वहां पड़ेंगे व्याकरण में पॉछा जाता है पेपर में एक वचन, एक वचन किसे कहते हैं एक वचन यानि कि सब्त के जी सुरुप से एकी वस्तू या प्रानी का बोद होता है उसके र्याक्या है कि सब्द के जीर सुरूप से एकी प्राणी या वस्तु वस्तु यानि पदार का हमें जो भोज होता है जिनान होता है उसे हम एक पचन कहते हैं जैसे जैसे याने वहाँ कौन सा है वचन तो खुत्ता खुत्ता सब्दर कैसा है एक वचन सब्दर है एक ही खुत्ता हो तो एक वचन है लड़का लड़का, लड़की, मचली, तोता आली एक वचन सब्दर है इसे हमें एक ही प्राणी रा एक ही बस्तु का पूर होता है उल शिर्म एक वचन केसी है ईसरा है दूसरा अहाँ वचन है वहँ वचन हाँ वहँ वचन की से कहते है तो जी सब्दासे बहू याने कि एक से ज्यादा प्राइनिल या वस्तु पदार्ट का हमें जो बोध होता है गिनान होता है उसे क्या कहते हैं बहु अचन कहते हैं जा बहु अचन में सब्दा आते हैं जैसे कि कुट्टा का बहु अचन क्या होता है तो कुट्टे लड़का का लड़के, ज्यादा लड़के, लड़की या मशलिया, बिली या, तोदे, ये सब सब्दा क्ञचेट होए? बहु अच्चेट होए? इससे हमें एक ही बचन एक ही प्राणी बस्तु का बोद होता है इससे हमें एक से ज्यादा प्राणी या बस्तु का बोद होता है इससे गोचन कहते हैं बहुत बचन में भी जो परिबतन करने के नियम होते हैं वहां पुल्लिक और स्क्रिलिक में अलगल होते हैं पहले हम देखे लिए पुलिक सब्दा पे बचर परिवश्ट के नियम आप समझेगे किली सब्सब्स बच्चे से भो बचर पे बच्चे हैं किली कुली सब्सब्सब्स पुलिक सब्द में पहला पुलिक है तो आकारा पुलिक सब्दों को बहुँ अचट में बना के समय अंद का आज़ पर है यहां यहां बदल जाता है क्या होता है कि पुलिक पनाने में जो आकारा पुलिक सब्दों होते है उसको यहां बदल पर उसका पुलिक सब्दों बनता है जैसे कि लड़का यहां लड़का सब्दों है तो यहां आकारा पुलिक सब्दों होता है लड़का जो अंद का सब्दों है वहां आकारा पुलिक सब्दों होता है उसका हमें किस में बदल ना है आकार ए में बदल ना है तो यहां पर जो का सब्दों है उसका हमें ए में बदल ना है लड़के यहां उसका पुलिक सब्दों होगा कपड़े कपड़ा कपड़े कुद्दालों कुद्दे इस तरह उसका पुवचन पनेगा कि आकार ए में बदल ना है इस तरह से उसका पुवचन पनता है दूसरा में जी पुलिक सब्दों को जी पुलिक सब्दा के अंत में अ, इ, ई, उ, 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 स्बर हो कॉन्स हो अ, पी, सोड़ा में, बड़ा में उ और यहां स्बर आते हैं उसका बुवचन होता है वहां बुवचन को एक बचन और बुवचन दोनों रूप समाया होते हैं जी तरह से जैसे गर गर सब्दके तो यहां अकाराण सब्दबुआ गर उत्थो पींचे अकाराण सब्दबुआ तो गर सब्दका को बुँचत क्या बनेगा गर भी बनेगा उसके पाद है कवी कवी यानि छोटा एंग यहां छोटा लियाता है कभी सब्द कभी बगवचंट्या बनेगा कभी ही बनेगा उसके बाद में हाथी हाथी सब्द हाथी यहां बढ़ाई है तो उसका बगवचंट्या बनेगा यह दीद रही है तो उसका बगवचंट्या बनेगा हाथी बनेगा पशु पसु शत्रहें यहां छोटा उंठ यहां कि छोटा उंठ है उसका क्या वहलेगा पसु भी बनेगा इसे तरा बढ़ा उंठ यान्कि यहां दीर वह जोग है तो उसका और वाओचन के नाक्ट ही बनेगा तो बच्चों, यह हमें द्याद रहना है कि उसका इंकार सब्दा A, E, E, U, U यहां आते हो, तो उसका बहुवचन पोड़े एक वचन धू कैसे होते हैं, यह समाई भी होते हैं यहां का जो आकार्ण सब्दे हैं, उसमें कुछ अप्वचन सब्दा है जो अप्वचन, एक वचन और वचन समाई रहते हैं, वो अप्वचन क्या होता है, अप्वचन सब्दा तो पीता, पीता सब्दा है, यहां आकार्ण सब्दा भुआ, लेकिन उसका अप्वचन क्या होता है, पीता ही रहता है आना हुआ झाड आल सतते है, पिता जो आँ चान इढ़ी द्रधेगा, महा, चाचान, ये संजा महा जब आडे देते हैं महानी भीडा, चाचानी धब ही द्रधेगा, युओा, युओा सतते है, तो युवा आकाराश बते हुए भी वहाँ अगवा सकते रुष्टा बहुवचन युवादी रहेगा तो यहाँ तो यहाँ रखना है बच्चों हमने यहाँ गुलिंग सब्दर में एक वचन बहुवचन बनाने के नियम समझेगे तो बच्चों यहाँ जो वचन परिवत्त है यहाँ आपने पहले सेंवे भी पड़ा है हम दूसरे सेंवे भी अच्छी तरह पड़ लेगे